यूके में अपनी प्रेजन को मजबूर करने के उदेश से साइलेंस ने न्यू एसो वन प्लस इलेक्टिक स्कूटर लॉंच किया है ये पॉपलर एसो वन इलेक्टिक स्कूटर का स्पोर्टियर वर्जन है इसकी लॉंचिंग के साथ कम्पनी के फोर्ट पोलियो में अब 2022 में केबल लिमिटेड नंबर में एसो वन प्लस इलेक्टिक स्कूटर आफर पर होगी यूजर अपने एसो वन प्लस स्कूटर को कम्पनी की वेब साइट पर रिजर्व कर सकते हैं अगर इस स्कूटर के फीचर की बात करे तो एसो वन प्लस साइलेंस एसो वन कनेक्टेर इलेक्टिक स्कूटर पर बीस्ट होगी जिसकी प्राइस लगभग पांच लाग पैतालिस हजार रुपय है जबकि कोड डिजाइन काफी हक तक सेम है एसो वन प्लस को स्पोर्टी एंथे साइड ग्रे कलर थीम में पेश किया जा रहा है इसमें अधिक लीवली लुक और फील के लिए ग्लास ब्लैक डिटेलिंग है अगर अधर फीचर की बात करें तो इसमें राउंड हैटलेंब टिंटेड वाइड स्क्रीन ट्रेंडी रियर व्यू मिलर सिंगर पीस सीट और लॉंग टेल सेक्टर सामिल है एसो वन प्ल लगभग नहीं होना चाहिए फ्लोर बोर्ड एरिया में रोजमर्रा की जरूरत जैसे आधी के लिए प्राब जगह है एसो वन प्लस इलेक्टिक स्कूटर में आपको एक पुश्टू पास मोड है जिसमें यूजर लगभग 109 किलोमीटर परती घंटे की गती प्राब कर सकत हैं ये ओवर टेक करते समय काम आता है एक पुश्टू पास सस्पेशन ओप्शन को भी अजेस्टेबल ओप्शन के साथ अपडेट किया गया है यूजर पीछे के सस्पेशन को सौफ्ट और ड्राई के लिए कंप्रेशन को भी अजेस्ट कर सकते हैं लाइड वेड डिस्क व प्लस इलेक्टिक स्कूटर में 7.5 किलोवाट की लाज कैपिसिटी वाली मोटर मिलती है जो मैक्सिमम 12.23 पीएस की पावर जनरेट करती है इसमें 5.6 किलोवाट आवर की लीथियम आईरन बैटरी पैक है एकॉर्डिंग टू रूल इस इलेक्टिक स्कूटर की टॉप स्पीड 100 किलो मीटर पर आवर है हलाकी स्कूटर हाई स्पीड प्राप करने में कैपबल है इसमें टोटर फोर राइड मोर एबलीएबल है इको सिटी, स्पोर्ट और रिवर्स गियर इसकूटर को मैक्सिमम 320 कि बजन ले जाने के लिए रेट किया गया है इसमें CBS के साथ दोनों एंड पर डिक्सक ब्रेक है WMTC इस टेंडर के अगौटिंग रेंज लगभग 137 किलो मीटर तक है और स्कूटर को 6-8 घंटों में चार्ज किया जा सकता है और स्कूटर और बैटरी की वरेंटी दोसा रखी गई है दोस्तों आप कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएगा कि साइलेंस एसो बन प्लस इलेक्टिक स्कूटर क्या इंडियन मार्केट में धर्मार मचा सकती है